तो दोस्तों welcome है आप लोग का मेरी एक और बिल्कुल न्यू वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में ना मैं आप लोगों को ना अगेंस्ट the God के अंदर जो गॉड रिलम है उसके ऊपर पूरी डिटेल देने वाला हूँ। तो दोस्तों पहले तो आप लोग ये समझ लो, ये जो गॉड रिलम है ये कोई छोटी मोटी जगह नहीं है। यहाँ तक कि जो गॉड रिलम है ये एक पूरा मल्टीवर्स है और इसके अंदर और भी कई सारे यूनिवर्सिटीज है। तो दोस्तों ये जो गॉड रिलम है ये पूरे चार पार्ट्स में डिवाइड हुआ हुआ है, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ और साउथ। दोस्तों ये जो ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ और साउथ है ना, इसके अंदर ना कई सारे यूनिवर्सिटीज और कई सारे प्लैनेट्स और कई सारे स्टार्स भी आते हैं। इस वजह से ना इसको टोटल ना चार हिस्सों के अंदर बांट दिया है। और एक जो रीजन है ना, जैसे ईस्टर्न रीजन हो गया, उसके अंदर कई सारे प्लैनेट्स और कई सारे स्टार्स और कई सारी दुनियाएं भी आती है। और इसके अलावा ना बहुत से प्लैनेट पे बहुत से लोग भी रहते हैं। पहला जो रीजन आ रहा है उसका नाम है ईस्टर्न रीजन। इसके अंदर ना टोटल बहुत से प्लैनेट्स और बहुत से स्टार्स हैं, मगर इनके अंदर ना टोटल चार प्लैनेट ऐसे भी हैं जो ना बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, जो ना पूरे के पूरे ईस्टर्न डिवाइन रीजन के अंदर रूल करते हैं। और इनमें से जो सबसे ज़्यादा पावरफुल वाला है वो है बर्मा गॉड रिलम, और इसके बाद आ जाता है इथर्नल हेवन रिलम, फिर आ जाता है स्टार गॉड रिलम और एंड में आ जाता है मून गॉड रिलम। टोटल ये जो चारों की चारों है ये ना बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। यानी जो ईस्टर्न रीजन है वो ना टोटल चार और हिस्सों के अंदर ही बटा हुआ है और इनमें से जो एक हिस्सा है उसके पास ना बहुत सारे प्लैनेट और बहुत सारे यूनिवर्सिटीज आते हैं। टोटल ये जो चारों के चारों है ना, इन सब के पास ना अपने अपने इलाके हैं। इलाके से मेरा ये मतलब नहीं है कि एक गज ज़मीन है, इनके पास ना अपना तो एक पूरा का पूरा प्लेनेट है और इसके अलावा और भी कई सारे प्लैनेट्स के ऊपर रूल करते हैं। मगर इनमें से जो सबसे ज़्यादा पावरफुल है वो है बर्मा गॉड रिलम, और ये ना बहुत ही ज़्यादा बड़े हिस्से पे रूल करते हैं ईस्टर्न डिवाइन रीजन के। चार रॉयल रैंक स्टार के बाद ना इसके बाद आ जाते हैं बारह हाई रैंक स्टार, और इनके पास भी बहुत ही सारे इलाके होते हैं। यानी इतने ज़्यादा बड़े इलाके तो नहीं कह सकते, बस कुछ ही प्लैनेट्स और कुछ ही स्टार्स होते हैं इनके पास। हाई रैंक स्टार के बाद आ जाते हैं मिडल रैंक स्टार। वैसे तो बहुत सारे मिडल रैंक स्टार है, मगर हम लोगों ने सिर्फ चार के बारे में बताया गया है। और टोटल एक मिडल रैंक स्टार के पास ना बीस से लेकर तीस तक ही प्लैनेट्स और स्टार्स होते हैं। फिर इसके बाद आ जाते हैं low rank star. Low rank star की जो तादाद है वो तो बहुत ज़्यादा होती है, मगर एक लो रैंक स्टार के पास ना सिर्फ एक या दो ही प्लैनेट्स होते हैं, यानी एक या दो प्लैनेट्स के ऊपर ये सिर्फ रूल करते हैं। और इसके बाद आ जाते हैं अननोन स्टार्स, यानी ये जो स्टार्स होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा वीक होते हैं, इनकी तादाद तो बहुत ही ज़्यादा है, मगर ये ना एक तरीके की ना ऐसे समझ लो बादशाह की सल्तनत में ना आवाम की तरह काम करते हैं। इनके पास अपना कोई भी प्लैनेट नहीं होता, ये अपने फिर हाई रैंक वाले जो प्लैनेट्स होते हैं ना उनके जो इलाके होते हैं उनकी फिर हिफाजत ही करते रहते हैं और ये ज़्यादा पावरफुल भी नहीं होते। ईस्टर्न डिवाइन रीजन के बाद आ जाता है साउथ डिवाइन रीजन। ये ना ज़रा ईस्टर्न डिवाइन रीजन से बड़ा होता है और इसका ज़्यादातर जो इलाका होता है वो ना पानी पे होता है। और इसके अलावा ना ये जो साउथ डिवाइन रीजन होता है इसके अंदर भी टोटल ना चार रॉयल रैंक स्टार होते हैं, और ये जो चार होते हैं ये ना पूरे के पूरे साउथ रीजन के अंदर बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होते हैं। मगर इन सब में से ज़्यादा जो पावरफुल होता है वो होता है साउथर्न फ्री गॉड रिलम। ये जो साउथ रीजन होता है ये ना बहुत ही ज़्यादा पावर के मामले में ना बैलेंस होता है, यानी इसके अंदर जितने भी जो रॉयल क्लैंस है वो सब के सब ना जो साउथ फ्री गॉड रिलम है उसकी सुनते हैं, क्योंकि ये जो साउथ फ्री गॉड रिलम है ये ना बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है बाकी की जो रॉयल फैमिली है उनकी निस्बत, इस वजह सब के सब इसी की सुनते हैं। साउथ रीजन के अंदर भी ईस्टर्न रीजन की तरह बहुत सारे प्लैनेट्स हैं और बहुत सारे स्टार्स हैं। और इसके बाद आ जाता है नॉर्थन रीजन। ये जो नॉर्थन रीजन है ये पूरा का पूरा डेवल्स का है, इसके अंदर एक भी ह्यूमन नहीं है, यानी जितने भी यहाँ पे रहते हैं सब डेवल्स रहते हैं और इन सब के पास ना ब्लैक एनर्जी है। अगर नॉर्थ रीजन का कोई भी जो बंदा है वो ना यहाँ से निकल के बाहर चला जाएगा ना तो बाकी की जो रीजन के लोग हैं वो ना उसको मार देंगे पकड़ के।
क्योंकि ये लोग बाकी के जो रीजन के लोग हैं ना, ये ना डेवल पावर को ज़रा ही पसंद नहीं करते और जिसके पास भी डार्क पावर होती है उसको मार देते हैं। ये भी नहीं देखते कि वो अच्छा या बुरा है, बस उनको इतना पता है कि इसको मार देना है हर सूरत में। ये जो नॉर्थ रीजन है ना, ये ना बाकी के जितने भी जो रीजन है ना उन सब में सबसे ज़्यादा छोटा यही है और इसकी जो पावर है ये भी बहुत ही ज़्यादा कम है, यानी बाकी के रीजन के जो भी लोग हैं वो ना सब इसको आराम से दबा सकते हैं, मगर बाकी के जो रीजन के लोग हैं वो ना ज़्यादा देर तक ना नॉर्थ रीजन के अंदर नहीं रुक सकते, वरना उनके अंदर भी जो डार्क पावर है वो चल जाएगी। और नॉर्थन रीजन के लोग भी बाहर के रीजन में नहीं जा सकते, वरना उनकी जो पावर है वो ना बहुत ही ज़्यादा सप्रेस हो जाएगी और बाहर के लोग आराम से उनको मार देंगे पकड़ के। तो दोस्तों टोटल नॉर्थ रीजन के अंदर टोटल ना तीन रॉयल रैंक प्लेनेट्स हैं, यानी तीन रॉयल रैंक स्टार है और हर रीजन की तरह इसके अंदर भी लो रैंक और हाई रैंक और मिडल रैंक के भी स्टार्स हैं। इसके अलावा इसके पास भी कई सारे यूनिवर्सिटी और कई सारे प्लैनेट्स भी आते हैं नॉर्थ रीजन के अंदर। माना कि जो नॉर्थ रीजन है वो ना बाकी के रीजन से छोटा है, मगर फिर भी इसके अंदर बहुत सारे प्लैनेट्स और बहुत सारे यूनिवर्सिटीज आते हैं। तो दोस्तों ये जो नॉर्थ रीजन है इसके अंदर ना टोटल तीन रॉयल रैंक प्लैनेट है। पहला तो है फॉल स्टीरिंग रीलम और दूसरा आ जाता है यामा रीलम और तीसरा आ जाता है बर्निंग मून रीलम। पहला जो रीलम होता है उसको ना यूनची कब्जे कर लेता है और कब्जे कैसे करता है, उनकी जो क्वीन है उससे शादी कर लेता है। उसके बाद ना जो फॉल स्टीरिंग रीलम होता है वो पूरा का पूरा ना यूनची का हो जाता है। और इसके अलावा ना फॉल स्टीरिंग रीलम के अंदर जितने भी जो प्लैनेट्स और जितने भी जो यूनिवर्सिटी आ रहे होते हैं ना उसके इलाके के अंदर, वो सब ना यूनची के हो जाते हैं। फिर आ जाता है यामा रीलम। यामा रीलम को ना जो यूनची होता है वो पकड़ के अपना गुलाम बना लेता है। अब ये आप लोग स्टोरी देखोगे आप लोगों को फिर ही समझ आएगी। फिर आ जाता है burning moon region. Burning moon region को तो यूनची पूरे तरीके से डिस्ट्रॉय कर देता है, क्योंकि बर्निंग मून रीजन ने ऐसा काम किया था जिसकी वजह से यूनची को अपनी ज़िंदगी में पहली बार सबसे ज़्यादा गुस्सा आया था। और इसके अलावा ना बर्निंग मून रीजन ने एक ऐसा काम किया जिसकी वजह से यूनची को बहुत ही ज़्यादा तकलीफ हुई थी और यूनची अपनी ज़िंदगी में पहली बार इतना ज़्यादा सैड हुआ था। इस वजह से यूनची एंड में ना इसको पूरे तरीके से डिस्ट्रॉय कर देता है और हर एक बंदे को खत्म कर देता है। इसके अलावा नॉर्थ रीलम के अंदर और भी कई सारे प्लैनेट्स आते हैं, low rank, high rank, middle rank, और इन सब के पास अपने अपने प्लैनेट्स भी हैं और इसके अलावा और भी कई सारे प्लैनेट्स पे रूल भी करते हैं। मगर ये जो सब के सब प्लैनेट्स है ना, ये ना तीन रॉयल रैंक प्लैनेट्स के नीचे आते हैं और इन सब के ऊपर ना तीन रॉयल रैंक के प्लैनेट रूल करते हैं। इसके बाद आ जाता है वेस्टर्न डिवाइन रीजन और ये इन सब रीजन में से सबसे ज़्यादा पावरफुल होता है। इसके अंदर ना सबसे ज़्यादा पावरफुल लोग भी रहते हैं और इस सब के ऊपर ना जो ड्रैगन गॉड क्लैन है वो रूल करता है। वैसे तो जो वेस्टर्न डिवाइन रीजन है इसके अंदर टोटल ना छः और रॉयल रैंक प्लैनेट है, मगर इन सब में फिर जो ज़्यादा पावरफुल है वो है ड्रैगन गॉड रिलम। और जो ड्रैगन गॉड रिलम है ये ना बाकी जो पांच रॉयल रैंक क्लैन है ना उन सबको आराम से ऑर्डर दे सकता है और इसके अंदर भी कई सारे यूनिवर्सिटी और कई सारे प्लेटफॉर्म भी आते हैं और इसके अलावा कई सारे स्टार्स भी आते हैं। और ये जो वेस्टर्न रीजन है ये ना जितने भी जो बाकी की जो तीन रीजन है उन सब में से ज़्यादा बड़ा है और ये जो वेस्टर्न रीजन है ये ना उन बाकी की जो तीन रीजन है उन सब में से ज़्यादा पावरफुल भी यही है। और जो ड्रैगन गॉड रिलम है वो ना पूरा मल्टीवर्स में सबसे ज़्यादा पावरफुल है, यानी जो ड्रैगन गॉड रिलम है इसका कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता। यहाँ तक कि ईस्ट, वेस्ट और नॉर्थ के अगर लोग साथ में मिल जाए ना ये फिर भी ड्रैगन गॉड रिलम को नहीं हरा सकते। ड्रैगन गॉड रिलम इतना ज़्यादा पावरफुल है। वेस्टर्न डिवाइन रीजन के अंदर जो छह रॉयल फैमिली है ना इनके अंदर ना जो ड्रैगन गॉड रिलम है वो सबसे ज़्यादा पावरफुल है। मगर ड्रैगन गॉड रिलम के बाद जो सेकंड नंबर पर सबसे ज़्यादा पावरफुल है वो है ब्लू ड्रैगन गॉड रिलम। और ये जो ब्लू ड्रैगन रिलम है ये भी बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, मगर ड्रैगन गॉड रिलम के सामने ये भी कुछ भी नहीं है। इसके अलावा ना ड्रैगन गॉड रिलम के अंदर जो छह रॉयल क्लैन है ना उनके पास बहुत सारे प्लैनेट्स और बहुत सारे यूनिवर्सिटीज भी हैं।
क्योंकि ये जो जाहिर सी बात है जो ड्रैगन गॉड रिलम जिस जगह है वो है वेस्टर्न रीजन, और वेस्टर्न रीजन है बाकी के जितने भी जो तीन रीजन है उन सब में से ज़्यादा बड़ा है। इस वजह से ना इनके पास बहुत ही ज़्यादा बड़ा इलाका है, यानी बहुत ही सारे प्लैनेट्स और बहुत सारे स्टार्स है, और इन चारों रीजन्स को मिला के ना पूरा का पूरा गॉड रिलम बनता है। और वैसे तो गॉड रिलम के अलावा कुछ और जगहें भी है जहाँ पे लोग नहीं जा सकते, क्योंकि वो जो जगह है वो ना जब क्रिएशन गॉड बना रही थी ना तब उस जगह को ना क्रिएशन गॉड ने बाकी सबसे अलहदा कर दिया था। दोस्तों अभी तक मैंने आप लोगों को जितने भी ये जो चार रीजन्स बताए ना और इनके अंदर जितने भी जो प्लैनेट्स और जितने भी जो यूनिवर्स और जितने भी जो स्टार्स है ना इन सब को ना जो युनची एंड में ना जीत लेगा। इन चारों रीजन्स को मिला के ना हम लोग ना गॉड रिलम कहते हैं। इस वजह से अगर आगे जाके मैं कभी किसी वीडियो में गॉड रिलम नाम लूँ ना तो समझ जाना मैं इन चारों रीजन्स को बीच में काउंट कर रहा हूँ। जब युनची की जो एज होती है वो ना थर्टी ईयर होती है तब ना वो पूरे के पूरे गॉड रिलम के साथ ना एक वॉर स्टार्ट कर देता है। सबसे पहले ना जो युनची होता है वो ना नॉर्थ रीजन के ऊपर कब्जा करता है और पूरे के पूरा नॉर्थ रीजन को ना एक कर देता है और पूरी की पूरी एक डेवल आर्मी बना लेता है। उसके बाद ना जो युनची होता है वो ना ईस्टर्न रीजन पे कब्जा करता है और फिर जो युनची होता है वो ना साउथ रीजन पे कब्जा करता है और एंड में जाके वेस्टर्न रीजन पे कब्जा करता है जहाँ पे जो ड्रैगन गॉड रिलम है वो है। पूरे के पूरे गॉड रिलम को कब्जा करने के बाद ना जो युनची होता है वो ना पहला बंदा बन जाता है हिस्ट्री का जिसने ना पूरे के पूरे गॉड रिलम पे ना एक ही साथ कब्जा कर लिया था, यानी चारों की चारों जो रीजन है उन सब पे इकट्ठे कब्जा कर लिया था। यहाँ तक कि जो गॉड थे ना जब गॉड आर्क चल रहा था तब वो भी कब्जा नहीं कर पाए थे चारों की चारों रीजन्स पे। इसके बाद ना युनची का जो टाइटल होता है वो ना the great emperor of the god realm हो जाता है और इसके बाद ना जो युनची होता है वो पूरे के पूरे गॉड रिलम पे ना रूल करने लग जाता है। मगर याद रखना अभी जो novel है उसका एंड नहीं हुआ, यानी अभी जो novel है वो ना कंटिन्यू है और जो युनची का जो लेवल है वो ना अभी तक अपनी फाइनल स्टेज पे नहीं पहुंचा। युनची का जो लेवल है अभी तक ना सिर्फ डिवाइन मास्टर रिलम लेवल पर है और ये जो लेवल है ये ना गॉड रिलम में कोई टॉप लेवल नहीं है, ये भी एक नॉर्मल लेवल ही है जहाँ पे बहुत से लोग पहुंच भी चुके हैं। मगर फिर भी युनची का जो पावर लेवल है वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है क्योंकि वो इसी लेवल पर होने के बावजूद हाफ गॉड लेवल के बंदे को आराम से मार सकता है। और जो युनची होता है वो ना पहला बंदा बन जाता है जिसने बहुत ही ज्यादा छोटी उम्र में ना पूरा का पूरा जो गॉड रिलम है उसको जीत लिया। यहाँ तक कि रियल गॉड भी ये काम नहीं कर पाए थे और जो रियल गॉड थे वो अपनी फुल पावर में भी ये काम नहीं कर पाए थे। अब बहुत से लोग ना मुझे कमेंट में ये कहेंगे यार इतनी लंबी ना छोड़, ऐसा नहीं हो सकता। तो दोस्तों आप लोग ना मुझे कहने के बजाय बस एक दफा novel पढ़ लो। मैं आप लोगों को हंड्रेड परसेंट गारंटी देके कहता हूँ इस वीडियो के अंदर मैंने जो जो लफ्ज़ बताया वो सब एक एक लफ्ज़ सच है, क्योंकि मैंने जो novel है पूरे तरीके से रीड कर लिया है और अभी तो जो novel है उसकी जो न्यू चैप्टर है वो नहीं है क्योंकि novel अभी भी कंटिन्यू है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को गारंटी देके कहता हूँ एक दफ़ा अगर आप लोग novel रीड कर लोगे तो आप लोगों को मेरी पूरी की पूरी बात पर यकीन हो जाएगा। और अगर अब भी आप लोगों को मेरी बात पर यकीन नहीं हो रहा तो मैं अपनी इंस्टाग्राम I D पर ना युनची की एक पिक्चर अपलोड करूंगा जिसका जो कमेंट सेक्शन होगा उसके अंदर ना मैं ना पूरे के पूरे novel है ना उसका लिंक दे दूंगा, आप लोग खुद ही novel पढ़ के एक दफ़ा खुद ही देख लेना। तो दोस्तों मेरा जो इंस्टाग्राम अकाउंट है ना उसका जो लिंक है वो ना मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो दोस्तों अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगे ना तो जल्दी फिर इस वीडियो पे एक लाइक मार दो। और हाँ दोस्तों अगर आप लोग अगेन ऑफ the God की सारी एक्सप्लेनेशन शुरू से सुनना चाहते हो ना तो उसको मैं अपने ना थर्ड चैनल पे एक्सप्लेन कर रहा हूँ, उसकी पूरा का पूरा जो मांगा है मैं उसको वहीं पर ही एक्सप्लेन कर दूंगा। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आप लोगों से बिल्कुल एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखना।